ERCP को लगे पंख। सीएम Bhajanlal Sharma और gajendra shekhawat का एक्शन. भजनलाल और शेखावत ने किया हवाई सर्वे. जी हां, राजस्थान के 13 जिलों की प्यास बुझाने और वहां के किसानों को सिंचाई के लिए पानी उपलब्ध कराने के लिए ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट ERCP को पंख लग गए हैं. राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच हुए एमओयू के बाद प्रदेश के मुख्यमंत्री Bhajanlal Sharma पूरी तरह से एक्शन में दिखाई दे रहे हैं. उन्होंने रविवार को केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के साथ नवनेरा बांध और फिर टोंक जिले में बनास नदी पर बने बीसलपुर बांध का हवाई सर्वे किया. सीएम भजनलाल और शेखावत ने बाद में टोंक और सवाई माधोपुर की सीमा पर बनास नदी पर ही बनाए जा रहे ईसरदा बांध के निर्माण का भी जायजा लिया. सीएम ने यहां बांध साइट पर परियोजना से जुड़े अधिकारियों और अभियंताओं से निर्माण में हो रही देरी को लेकर कई जानकारियां ली. आपको बता दें कि ईसरदा बांध का काम पूरा हो जाने से दौसा जिले के 5 कस्बों और 1089 गांवों के अलावा सवाई माधोपुर जिले के 177 गांवों और एक कस्बे को पानी उपलब्ध हो पाएगा. इस योजना के तहत दोनों जिलों की 35.13 लाख आबादी को 3,06,198 घरों में पेयजल आपूर्ति किए जाने की योजना है. मुख्यमंत्री Bhajanlal Sharma ने परियोजना से जुड़े अधिकारियों और अभियंताओं को गुणवत्तापूर्ण कार्य किए जाने के निर्देश भी दे दिए हैं. साथ ही उन्होंने निर्माण कार्य में और अधिक तेजी लाए जाने के निर्देश दिए. परियोजना के जनवरी 2025 तक पूरा हो जाने की संभावना भी बताई जा रही है, जिसकी कुल लागत 1856 करोड़ रुपए है. सीएम Bhajanlal Sharma और केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने नवनेरा, बीसलपुर बांध और ईसरदा बांध परियोजना का जायजा लिया, जिसे लेकर चर्चाओं का दौर भी शुरू हो चुका है. कई लोगों का मानना है कि लोकसभा चुनाव के लिए लगने वाली आचार संहिता से पहले पीएम मोदी ERCP का शिलान्यास कर सकते हैं. जानकारी के मुताबिक हाल ही में शेखावत ने ERCP के मुद्दे पर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी और कांग्रेस सरकार पर ERCP को लेकर जमकर हमला बोला था. मीडिया से बात करते हुए केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने कहा कि कांग्रेस ने सिर्फ 5 सालों तक राजनीति के अलावा कुछ भी नहीं किया. ERCP के मुद्दे पर चुनाव लाभ लेने के प्रयास करते रहे, बार बार केवल यही जिद करते रहे कि ERCP को राष्ट्रीय परियोजना घोषित करें, जबकि ERCP में क्या अड़चने आ रही है और उन अड़चनों को दूर करने के बारे में कभी बात ही नहीं की.
साथ ही शेखावत ने यह भी कहा कि पिछले 2-3 सालों में जितनी बार दिल्ली में ERCP को लेकर बैठक बुलाई, उन बैठकों में पूर्ववर्ती सरकार के मंत्री और सचिव ने कभी भाग ही नहीं लिया, सिर्फ राजनीतिक बयान देकर बीजेपी को कोसते रहे। Rajasthan Tak के लिए टोंक से मनोज तिवारी की रिपोर्ट।